नमस्कार मैं रोसंज जैसवाल आप देख रहें बली आजकल इस वक्त चित्तु पांडे चवरा के पास मैं मौझूद हूँ चित्तु पांडे चवरा से माल गोदाम तक इस छोड़ पे जी छोड़ पे मैं खड़ा हूँ आईए मैं देखाता हूँ इस छोड़ पे कारदाई संसा निर्माल खंड अभी तक नाला निर्माल की करवाई यानि सुरुवात नहीं कर पाई है मेरी बात आज विभाग से हुई जेई से हुई उन्होंने कहा कि नौंबर अंतिम यानि नौंबर लाश्ट तक माल देपुर से और कदम तर तक जो सड़क का चौड़ी करण है बीश में डिवाइडर है उसे पूरा कर लिया जाएगा लेकिन संजोग बेहतर रहा तो समय से काम अच्छा हो जाएगा दूसरे सवाल पर मैं पुछा कि आखिर वजय क्या है कि इतना बिलंब से काम क्यों हो रहा है जहां काम जहां नाला बन चुका है वहां लेबिलिंग क्यों नहीं हो पा रही है पिछिंग क्यों नहीं हो पा रही है तो उन्होंने कहा कि नगरपालिका परसद बलिया को पाइप लाइन बिशाने की एक जिम्मेदाली दी गई है जो समय से पुरा नहीं कर पा रही है यानि कि दो महिने बचे हैं बात करें तिन महिने में तिन महिने में नगरपालिका को पाइप लाइन डालना है और उसके बाद उसी तिन महिने में पिलविडी को कारदाई संस्ता को इस सड़क को कंप्लिट कर देना है लेकिन जो समस्या यह है कि बरसाथ के दिनों में जो कीचर लग रहा है जो मार्ग छति ग्रेस हो चुका है उसको समतल उसको बराबर करने की जिम्मेदारी जिस बिभाग को है जिस ठेकदार को है जिस बिभाग को है जिस कारदाई संस्ता को है वो अपने जिम्मेदारी से लगता है भग रही है लेकिन उनका दावा है कि काम जोरों पर हो रहा है और संबंदित बिजनी विभाग और नगर पालिका को पैसा भी दे चुके हैं हम लोग कि जल्दी जितना जल्द हो सके बिजनी के तार खंबे वगर हटा लें और जो नगर पालिका को पाइप लाइन जमिन के अंदर देना है वो उसको पूरा कर ले इसके बाद पीड़ली इस रोड छतिगरश हो गया नाला अधूरा पड़ा हुआ है और अभी तक कारदाई संसा पीड़ली इस मार को पूरा नहीं कर पाई है वादे तमाम हो रहे हैं लेकिन जो जन समस्या है जो पबलीक की समस्या है उस समस्याओं से निजात कौन दिलाएगा अधिकारी जन प्रतनी लोग लापरवाई कर रहे हैं जिसके चलते काम समय से पूरा नहीं हो पा रहा है समस्याओं गंभी रहे इस वर ध्यान देने के जरूरत है फिर हम आप से जुलेंगे तब तक लेता है जुले हमसे बली आचकल से मैं रुसंजाश्वाल नमस्कार